बनाने का काम कर रहे हैं।
अगर मैं आपकी बात करूं, आपके बारे में भी बहुत मतलब प्रख्यात है, आप भी बहुत आपके बारे में चर्चा होती है, तो असल में क्या किस तरीके से, मैं मानती हूं कि आपने कहा कि सिद्धि प्राप्त की है आपने, आपने योग किया है, लेकिन फिर भी अगर हम क्यूरोसिटी में हमारे दर्शक अगर जानना चाहें कि किस तरीके से आप किसी को भी देखकर, क्या आप उसका चेहरा पढ़कर या हाथ देखकर किस तरह से आप बताते हैं?
ये तो बहन मोनिका जी, ये वक्त और समय बताएगा कि हम चेहरा पढ़ते हैं या मन पढ़ते हैं या क्या है, ये तो समय का इंतजार करिएगा। और यदि ऐसा सुअवसर कभी प्राप्त हुआ तो निश्चित ही आपको पता लग जाएगा कि पंडोखर सरकार किसे कहते हैं।
नहीं, जैसे बहुत सारे आपके अनुयायी भी आपको इस वक्त सुन रहे होंगे, तो अगर आप उनके लिए बताना चाहें कि क्या तरीका है जिसके जरिए आप लोगों की मदद कर पाते हैं।
हमारा एक ही तरीका है, श्री हनुमान जी पंडोखर सरकार को प्रणाम करो, उनको नमन करो, उनसे प्रार्थना करो और ईश्वर पर विश्वास रखो। अंततः सत्य यही है कि ईश्वर से बढ़ के कोई नहीं है। यदि आपका विश्वास, आपकी श्रद्धा आपके इष्ट के प्रति है तो सफलता 100% प्राप्त होगी। यदि आस्था श्रद्धा नहीं है तो सफलता मिलना असंभव है। हम भी कुछ बोलते हैं तो भी सफलता प्राप्त नहीं होगी। कर्म प्रधानता है, कर्म करोगे सफलता सुनिश्चित है।
जी, बहुत सारे ऐसे साधु संत हैं, महंत हैं जिनकी वजह से हिंदू धर्म आज भी बचा हुआ है, बहुत सारे ऐसे भक्त हैं, लेकिन इन सब के बीच ऐसे भी बहुत सारे लोग हैं जिनकी वजह से धर्म को लेकर जो है गलत तरह से प्रचार हो रहा है या फिर गलत एग्जाम्पल सेट हो रहे हैं, तो ऐसे लोगों के लिए आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, साधु संत जो अच्छे हैं, जो हमारे आदरणीय हैं, प्रातस्मरणीय हैं, उनको तो मैं नमन करता हूँ, उनके ऊपर कोई टीका टिप्पणी नहीं है। जो हमारा विषय है उस विषय पर मैं यही कह सकता हूँ कि जो हमारी विधि है, जो हमारा विधान है, जो हमारी ब्रह्म विद्या है, जो हमारा तरीका है, वो इस विधा को मैं लगभग 34 वर्ष से, 3 दशक से ज़्यादा समय से मैं पंडोखर धाम में सजो के और सुरक्षित रखा हूँ। लेकिन भारतवर्ष में अब तो लगभग 500 से ज़्यादा लोग पर्चे लिखने वाले हो गए। अब आपको हम सर्च करिएगा कंप्यूटर पे, लगभग 10, 20, 25 तो ऐसे ही मिल जाएंगे। एक बार किसी बाबा का नाम लिखो पर्चा लिखने वाले, तो 10-25 लोगों की आप सब लिस्ट सूची आ जाती है दरबारों के नाम पर। सच यह है कि ये ट्रिक है और मैजिक है, लोगों को बेवकूफ़ बना रहे हैं, गुमराह कर रहे हैं। इतनी सरल भी नहीं है ये विधा जो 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 मेरे पास है, जो हम पर्चा लिख के देते हैं या जो बताते हैं, इतनी सरल भी नहीं है कि कोई हाल आज बैठे और कल पर्चा बनाने लगे और 2 घंटे में पूजा करके आए वो पर्चा बनाना चालू कर दे। तो मुझे तो ये लगता है कि ये कोई ना कोई ट्रिक और मैजिक का उपयोग कर रहे हैं और लोगों को गुमराह कर रहे हैं। और ऐसे लोग पकड़े जाएँ तो कृपया निवेदन है और मैं अपील भी करता हूँ कि ऐसे लोगों से सावधान जरूर रहिए और जब कोई पर्चा पढ़ते हैं, पढ़ाते हैं, लिख के देते हैं तो उस पर्चे को लैमिनेशन करके जरूर रखना चाहिए।
चलिए, हमारी शुभकामनाएं आपके साथ हैं, तमाम आपकी भविष्यवाणियां जो हैं वो सच हो। और जो सबसे अहम बात आपने जिसका जिक्र किया कि जो है हमारी पॉजिटिविटी ज़रूर रहनी चाहिए, बनी रहनी चाहिए, और बिना कर्म के आप कुछ भी जीवन में हासिल नहीं कर सकते हैं। तो फिलहाल इस बातचीत में इतना।